तीन देवसिये खादी ग्रामोध्योग प्रदशनी का आयोजन किया जा रहा है। प्रदशनी इस्थल पर, खादी वस्त्र, गार्डन टूल्स, फोटो फ्रेम, मॉम बत्ती, मॉम के गदे, जारी एवं, पेच वर्क, शहत और माटी कला आदी से संबंदित स्टॉल मुख्य अक्रशन के रूप में लगाये गए। अपने संबोधन में रामपूर शेहर विदायक ने कहा कि सरकार द्वारा इस्थानी उत्पादों को भड़ावा देने के लिए भिविन इस तरों पर लगातार प्रभावी कदम उठाये जा रहे हैं इस्थानी उत्पादों को अपने देरिक जीवन शेली का हिस्सा बना कर हम सबी को इस्थानी होनर बंद लोगों को शशक्त बनाने के लिए सहयोगात मग भूमिकर निभानी चाहिए स्थानी उत्पादों को भड़ावा देने से रोजगार के अफसरों का स्रजन होता है और स्थानीय कारिगरों को अपने हुनर के आधार पर आजिवका के लिए दूर दरास की मार्केट पर निर्भन नहीं होना पड़ता है और मुझे लगता है कि इसको देखकर आने वाले समय में और जो लोग है उसे जागरों के और कारुबार भी बड़ेगा और लोगों के इनको जाने से भी आईगी है सर्थानी इसमें आप क्या संदेश जाना चाहेंगे जो आज प्रदर्श्णी लगाईगी है संदेश ही है कि सरकार की योजनाओं को एक पर समझने की जरुवत है आज सरकार चाहती है कि बेरोजगारी को जड़ से खतम किया जाए और स्वेम जो लोग है वो कम से कम क्योंकि हमारे हिंदुस्तान के लोगों के हातों में अंदर जो हूनर है उसकी पहरशादी है सफ एक अच्छा जो हमारे योगी जीजिस तरीके से कर रहे हैं वही कर सकते हैं उसी के परिशेप में यहां जो योजनाओं होती है हार विवाग में उस योजनाओं को सभाज जरुवत है और इस तरीके की जो प्रदशनिय लगी है यह रामपूर में पहली बार जो लगी है यह बहुत अच्छा करता है मुझे लगता है इससे रामपूर की जो भी रोज़ारी है उस पर बहुत अक्सर पड़े हो बहुत जल दूर पती है और आटी सिपकार उद्योग गुपादन सहकारी समीती सीगन खिड़ा मैं मैं सभापती है आप आज कि खड़े क्या हो रहा है क्या कारिकम चलना है यह जन्पद रामपूर में इस्थान है आधर्स रामनीला ग्राव यहां पर आजादी का अमृत महथसब खादिक रामोद्यों के माध्यों से मनाया जा रहा है इसमें माटी कला बोर्ड के माध्यों से जो भी लोग श्टाल शुरे हैं उन्होंने अपनी कला दिखाने के लिए जो जो भी अपने अच्छे कारे किये हैं उन्होंने अपना अपने स्थान लगाय हुए इसलिए किसे आगे लोग दीपकर अपना श्रोज़गार चालू कर सके मेरा नाम राजीर लोचन है मैं माटीकला अध्योगी पुत्पादन सहकारी समीती का सभापती हूँ अच्छा आप इस समय कहां खड़े हैं और यह इस समय जो है यह खादी ग्राम उत्योग महोसम मनाया जा रहा है उसकी प्रदर्शनी आदर्शनाव नीला ग्राउंड रामपूर में लगी हुई है उसमें हमारा इस्टाल लगा हुआ है तो यह रामपूर में ही बनती है जो प्रॉड़क्ट जो भी आप कवर करेंगे यह सभी रामपूर में बन रहे हैं जब से माटीकला वोट 2018 में उत्तरकरदे साशन ने बनाया सरकार में आया तब से यह माटीकला और जो की पुर्पातन सहकारी समीती जो आए एक्टिव हुई बनी रेजिस्टर्ड हुई और उसके बाद जो है हमने साड़े तीन सो लोगों को काम में लगाया हुआ है जो आपने प्रामप्रागत कार्य में लगे हुए थे वो आज डेकोरेडिर आइटम्स बना रहे है इससे रोजगार भी मिला है गोपी कृष्ण हॉस्पिटल चिकिस्टा के छेत्र में मत्रा का अग्रणी हॉस्पिटल एवं पहला टैस्ट्यूब बेबी सेंटर है IVF में 70% सफलता इस्टी रोग विभाग में हाई रिस्क डिलिवरी सेजेरिन ओपरेशन हिस्टेक्टोमी आदी बेहत अनुभवी एवं कौलिपाइड लेडी डॉक्टर रुवारा किये जाते हैं हड़ी रोग विभाग की एडवांस यूनिट जहां पर जोड प्रत्यारों पढ़ियाने की घुटना रिप्लेस्मेंट, कूल हर रिप्लेस्मेंट, रीड की हड़ी के ऑपरेशन, एवं फैक्चर होने पर प्लास्टर, सरिया या प्लेटिंग आदी की सर्जरी की जाती है हर प्रकार की जनल सर्जरी एवं दुर्भिन वीदी से हर प्रकार के लेप्रोस्कॉपिक ऑपरेशन, बच्चों के हर प्रकार के रोगों का इलाज, हॉस्पिटल एन एबीच से मानता प्राप्त है, मॉड्यूलर ओटी एवं हाई टेक मशीनों से फिजियो थेरेपी, एमस लिए येवं CMC बेल और दारा सर्टीफाइट पैथलोजी, गोपिकरेशन हॉस्पिटल में आईशमान कार्ड, ESI कार्ड, BSNR के कार्ड, railway के करमचारियों के कैचलेसट इलाज की सुविथा, लगबख सभी इंशॉरेंस कमपनिया एवं TPI का इलाज को कैचलेसट इलाज की स झाल झाल